जो zero number होता है, दुनिया में सबसे पहले उसकी कोज कहा हुई थी? और 10 करूर साल पहले भारत कैसा दिखता था? इस वीडियो में मैं आपको भारत के कुछ ऐसे ही मदितार facts बताने वाला हूँ जिसे सुनकर आपका मुँख कुछ ऐसा हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं क्या आपको पता है कि भारत का भी दुनिया का सबसे अमीर देश भी हुआ करता था? जी हाँ, करीब सत्रवी सदी के आज़ पास दुनिया का सबसे अमीर देश भारत ही था भारत के सबसे पहले रॉकेट को साइकिल पर ले जाया गया था भारत का पहला रॉकेट इतना हलका था कि इस लाँचिंग स्टेशन पर साइकिल के कैरियर पर लखकर ले जाया गया था जो सूपर कम्प्यूटर्स होते हैं क्या आपको पता है अमेरिका और जापान के बाद भारत का सूपर कम्प्यूटर बनाने में तीसरा इस्थान है पीजा हाट, कैफसी और मैकडॉनल्स जैसी बड़ी कम्पनीज इन दिनों कम्पनीज दें इस्पेशली भारत के लिए अपने शाकाहरी डेस्टूरेंट सबसे पहले भारत में ही खोले थे क्या आपको पता है, जो भारतीय ट्रेंस हैं, उनसे 13 लाग से भी ज्यादा लोगों का घर चलता है और ये संख्या कई देशों की जन संख्या से भी अधिक है श्यत्रणशी का जो गेम होता है, क्या आपको पता है, दुनिया में सबसे पहले उसकी खोज कहा होई थी? जी हाँ, दुनिया में सबसे पहले श्यत्रणशी खोज भारत में ही होई थी, जो आज पूरी दुनिया में मशूर है ये एक study है कि दुनिया में जितने भी करमचारी हैं काम करने वाले उनका 25% आने वाले सालों में भारत से ही होगा दुनिया के सबसे बड़ी film industry भारत में है और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा films भारत से ही निकलती है क्या आपको पता है कि पूरी दुनियों में सबसे बड़े देशों में भारत का नाम साथवे नमबर पर आता है दुनिया में सबसे ज़्यादा शाकाहारी भारत में ही रहते है दुनिया का सबसे उचा क्रिकेट स्टेडियम भारत में है ये हिमाचार प्रदेश में बना हुआ है और ये समंद्र तल से 24,000 मीटर उपर बना है दुनिया में जो लोग सोना खरीते हैं गोल्ड इसके मामले में भारत सबसे आगे है दुनिया में सबसे ज़्यादा सोना भारत में ही खरीद जाता है दुनिया में सबसे ज़्यादा post offices भारत में ही बने हुए है क्या आपको पता है जीरो नंबर, प्लास्टिक सरजरी और आपके शर्ट का बटन इन तीनों चीजों का आवश्कार भी सबसे पहले भारत में ही हुआ था और क्या आपको पता है कि 10 करोर साल पहले भारत एक दुईप था और ये कुछ ऐसा दिखता था अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब भी जरूर कर लेना जिससे ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिल पाएं तैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो